Hello friends, easy and tasty recipes with Anjali में आपका स्वागत है। आज हम दाल वड़े की रेसिपी देखेंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं दाल वड़े, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। पुदीना और सॉस के साथ आप साथ आप इसे सर्व कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं उसके लिए हमें क्या चाहिए। हमें चाहिए एक कटोरी mung Dal, एक कटोरी chana Dal और आधा कटोरी उड़द दाल। तो ये तीनों दालें अच्छे से धो के आपको भिगो के रखनी है। लगभग चार पाँच घंटे तक आपको इन दालों को भिगो के रखना है और फिर इसे दरदरा पीसना है। तो इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और दो तीन पानी से धो के अब मैं इसको भिगोने के लिए रख दूँगी। फिर पाँच घंटों के बाद ये भीग कर रेडी हो जाएगी हमारे वड़े बनाने के लिए। तो अब हमें इसे मिक्सी में पीसना है, पर उससे पहले हम इसका पानी निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें पानी डाल के इसको बिल्कुल भी नहीं पीसना है। उसे हमें दरदरा पीसना है और बिना पानी का ही पीसना है। तो यहाँ पे मैंने तीनों दालों को अच्छे से धो लिया था, भिगो लिया था और अभी उसको अच्छे से उसका पानी मैं ड्रेन आउट कर रही हूँ छलनी से। तो यहाँ पे पूरा पानी दालों से निकल चुका है। अब मैं उसे मिक्सी में इस तरीके से दरदरा पीस लूँगी। एक साइड पे मैंने गरम करने के लिए तेल रख दिया है, तब तक हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम मसाले ऐड करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले स्वादानुसार नमक डालना है, फिर हींग, इसमें chana Dal का यूज़ होता है तो हींग बहुत ज़रूरी है। फिर यहाँ पे मैंने अदरक और मिर्च का पेस्ट बना लिया है, उसे भी मैंने क्रश कर लिया है मिक्सर में से। हल्दी, फिर इसमें हम ऐड करेंगे जीरा। आप चाहिए तो इसमें आप तिल भी डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने बारीक कट करके रखा है प्याज, धनिया, हरी मिर्च और अदरक, वो भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। और इसे बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। जितना आप इस वड़े के जो बैटर को हमने बनाया है, जितना आप इसको अच्छे से फेंटेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे, उतने आपके वड़े हल्के और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। ये जो दाल वड़े की रेसिपी है बारिश में बहुत अच्छी लगती है। हर बार पकौड़े खाने में मज़ा नहीं आती है तो कभी-कभी ये रेसिपी भी करके देखनी चाहिए। इस बारिश में आप इसे ज़रूर बनाइएगा। नाश्ते में भी ये रेसिपी बेस्ट है, या तो आप इसे टी टाइम में भी बना सकते हो। तो इस तरीके से मैंने सब मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करके बाद में उसके अभी आप कोई भी शेप इसे दे सकते हो। मैंने ये शेप दे के इसको कढ़ाई में फ्राई करने के लिए डाल दिया है।
तेल गरम होने के बाद आपको गैस की जो आँच है वो धीमी कर देनी है, क्योंकि वड़े जो है वो अंदर तक अच्छे से फ्राई होने चाहिए। तो इसे आपको पहले बहुत ही कम गैस पे उसको फ्राई करना है। बाद में आप, अगर आपको लगता है कि तेल ठंडा हो गया है तो आप इसे गैस को बढ़ा सकते हो और गोल्डन ब्राउन होने तक आपको इसे फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे वड़े बना लिए हैं और अब इसे अच्छे से फ्राई करने के लिए मीडियम आंच पे या स्लो आंच पे आपको रखना है। देखिए अच्छे से अभी वो फ्राई हो रहे हैं। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप चाहिए तो इसे पकोड़े का शेप भी दे सकते हो या मुठिया का भी शेप आप इसे दे सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मेदू वड़े का शेप दिया है दाल वड़े को, बहुत ही मस्त लग रहे हैं। देखिए उसका कलर भी चेंज हो रहा है। अब मैं उसे निकाल लेती हूँ। इस बारिश में आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये दाल वड़े कैसे लगे। देखिए बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। इस तरह के सारे दाल वड़े आपको बना लेने हैं और पुदीना की चटनी और सॉस के साथ इसे सर्व करना है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।